मैं प्यूश खांबिया और मैं आप सब का बहुत बहुत स्राइट करता हूँ आपके अपने इस रीरिन क्लासिस के चैनल पर और जैसा कि आप सब को पता है कि हम हरोज फाइफ कुश्टिंस करते हैं जो कि MBPC पॉइंट ओफ यू से बहुत इंपॉरंट है और आप सब के सपोर हम स्टाट करते हैं आज का टॉपिक आज का टॉपिक है अग्री कल्चर एड एनिमल हजबेंड्री इन मद्र परदेश मद्र परदेश में क्रशी एवं पशुपालन प्रश्ण एक मद्रप्रदेश में सर्वादिक सोयाबीन कहा होता है ओप्शन्स है A. मालवा, B. बुदेलखंड, C. बंगेलखंड, D. उप्रोक्त में से कोई नहीं इसका उत्तर है A. मालवा मद्यप्रदेश को देश में सरवादिक सोयाबीन उत्पादक राज्य का दर्जा प्राप्त है इसलिए इसे सोया स्टेट भी कहा जाता है जब की प्रदेश में सरवादिक सोयाबीन उत्पादन मालवा शेतर में होता है Question No. 1 Where is the highest सोयाबीन in मद्यप्रदेश? A. मालवा, B. बुदेलखंद, C. बगेलखंद, D. नन उत्पादन, and the answer is A. मालवा मद्यप्रदेश has the highest सोयाबीन producing state status in the country therefore it is also called सोया state whereas most सोयाबीन production in the state is in मालवा region Question 2 Verse 2010-11 में मद्यप्रदेश का देश के कपास उत्पादन में कौन सा स्थान था? A. तीसरा, B. पांचवा, C. साथवा, D. पंदरवा इसका उत्तर है B. पांचवा कपास फसल के छेत्र में वर्ष 2009-10 के अपेक्षा वर्ष 2010-11 में 3.17% की व्रधी हुई और शेत्र फल गत वर्ष के 630,000 हेक्टेर से बढ़कर वर्ष 2010-11 में 650,000 हेक्टेर हो गया इस अबधी में कपास फसल के उत्पादन में वर्ष 2009-10 वर्ष के अपेक्षा वर्ष 2010-11 में 41.42% की व्रधी हुई और उत्पादन गत वर्ष के 746.05,000 मेट्रिक टन से बढ़कर वर्ष 2010-11 में 1055.4,000 मेट्रिक टन हो गया वर्ष 2010-11 में मद्रिप्रदेश का देश का कपास उत्पादन में पाच्वा इस्थान है Q2. Which was the place of मद्रिप्रदेश cotton production in the year 2010-11? A. The 3rd, B. 5th, C. 7th, D. 15th The coverage of cotton crop increased by 3.17% in the year 2010-11 from the year 2009-10 and the area increased from 630,000 hectare in the last year to 650,000 hectare in 2010-11. During this period, the production of cotton crop increased by 41.42% in the year 2010-11 from the year 2009-10 and production increased from 746.05,000 metric tons of the last year to 1055.4,000 metric ton in the year 2010-11. Q2. Madhya Pradesh is the 5th in country's cotton production in the year 2010-11. Q3. Madhya Pradesh के किस जिले में अफीम की फसल नहीं होती है? A. Mansoor, B. Neemaj, C. Dittlaam, D. Sagar और इसका आंसर है? D. सागर Madhya Pradesh का Mansoor जिला मुख अफीम उत्पादक जिला है साथ ही नीमच तथा रतलाम में भी अफीम की फसल उगाई जाती है लेकिन सागर जिला अफीम उत्पादक जिला नहीं है अर्थाथ सागर में अफीम की फसल नहीं होती है Q3. Which district of Madhya Pradesh does not have opiump crop? Options are A. Mansour B. राकि नेमच देटलाम D. सागर And the answer is D. सागर Mansour district of Madhya Pradesh is the main opiump generating district As well as Opiump crop is grown in नेमच आरतलाम बट सागर is not a opium district means opium crop is not available in the सागर प्रश्न चार चंबल आइकत विगास किस कारे के लिए है A. चंबल नदी पर बांधों का निर्मान B. चंबल बेसिन में सफाई और प्रदूशन C. करशी के लिए नालों का उद्दार B. नई नहरों के निर्मान से चंबल बेसिन में सचाई इसका उद्दर है C. करशी के लिए नालों का उद्दार चंबल आइकत विगास करशी के लिए नालों का उद्दार के बारे में है इसके तहट आशे है कि किसी सिचाई प्रयोजनगना जैसे नहर, बांध या टैंक द्वारा सिचाई शेत्र Q4. चंबल आइकर देवलोप्मेंट इस फोर वाट वर्क? A. चंबल रिवर B. चंबल बेसिन C. डेप्षिन D. इसलिवेशन विय Kristus C. इसलिवेशन शेवेशन लेसित्वार D. इसलिवेशन वहर, प्र सिचाई जैसित्वान हूझेश —सलिवेशन जैसुः। इसलिवेशन देवेशन उड विय करीकोलिद चंबल आइकर ढरश एकरद इसफूड़ देश में कौन सा राज सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक है दोस्तों आज इसी टॉपिक पर हमने पहले एक कोशन डिसकस करा है तो शायद आपको आंसर पता होगा जल्दी सा अंसर बता दीजे आंसर है एग्जाक्ली ए मद्रप्रदेश सोयाबीन मुख्य तिलहन फसल है जिसका देश में सर्वादिक उत्पादक राज मद्रपदेश है देश के लगबग 80% सोयाबीन का उत्पादन अकेले मद्रपदेश राज करता है इसलिए मद्र प्रदेश को सोया एस्टेट नाम से भी जाना जाता है कोशन नमबर 5 विच स्टेट इस दी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ओफ सोया बीन इन दी कंट्री ऑप्शन सारे मद्र प्रदेश बी उत्र प्रदेश सी गुजराथ दी हमाजर प्रदेश आंसर इस ए मद्र प्रदेश सोया बीन इस दी में ओईल सीट क्रॉप विच इस दी मोस्ट प्रोड़क्टिव स्टेट ऑफ मद्र प्रदेश इन कंट्री मद्र प्रदेश अलों प्रोड्यूसर इस एक पर से आज के पांच कोशन दिसकस कर चुके हैं मैं आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रहे हैं आप कहीं ना कहीं ग्यान अर्जित कर रहे होंगे अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रहे हैं तो प्लीज जरूर लाइक का बटन दबा दीजे और साथ में अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और इसके साइट में जो बैल लिकान है उसको जरूर प्रेस करेंगा जिससे आपको हमारी वीडियो का टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप अपने दोस्तों के साथ फैमिली के साथ जरूर शेयर करेंगा जो MPPC का एक्जाम देने जा रहे हैं और आप हमसे कभी भी बात कर सकते हैं हमारे कमेंट सेक्शन में दोस्तों पढ़ते रहिए खुश रहिए थैंक्यू धन्यवाद बाई बाई